Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों 1000 MCQs की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। ये क्लास सुबह मॉर्निंग में 6 AM पर आती है इसी चैनल पर, तो आप इस वीडियो को रेगुलर देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ में भी शेयर जरूर करिएगा। दोस्तों अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो Saurabh Malik ऑफिशियल टेलीग्राम है, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसमें मैं आपको 5000 की जो पीडीएफ है, जो सीरीज़ हमारी चल रही है अनअकैडमी की फ्री क्लासेस के थ्रू, एक तो ये पीडीएफ आपको मिल जाती है और साथ ही साथ हर एक अनअकैडमी की क्लास का और यूट्यूब की क्लासेस का लिंक भी प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो ये सभी क्लासेस देखने के लिए टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी दोस्तों अनअकैडमी प्लस के क्या क्या बेनिफिट हैं, आपको लाइव क्लासेस मिलती है, स्ट्रक्चर कोर्स मिलता है, weekly test, unlimited access, study planner आपको मिल जाता है, स्टडी मटेरियल आपको मिल जाता है, एक्सपर्ट की गाइडलाइंस आपको मिल जाती है, पर्सनल गाइडेंस, टेस्ट एनालिसिस, ये सारी चीज़ आपको मिलती है अनअकैडमी प्लस पे। और अनअकैडमी प्लस का कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करने के लिए आप स्टडी टेन कोड का यूज कर सकते हैं सभी कैटेगरीज में। बाकी जनवरी का ऑफर है दोस्तों, जिसमें कुछ एडिशनल मंथ आपको मिल रहे हैं। आ, कितने महीने सब्सक्रिप्शन के साथ में चेक कर लेना, ये आपका ऑफर है, जो बेस्ट लगे आप ज्वाइन कर सकते हैं। SSC का कॉम्बैट है जो कि 23 जनवरी को होने वाला है, इसमें भी आप एनरोल कर सकते हैं। और एनरोल करने के लिए कोड यूज करिएगा स्टडी टेन, ये आपका कोड है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। 19 जनवरी से जो कोर्स स्टार्ट हो रहा है आप इसमें भी एनरोल दोस्तों कर सकते हैं। देखिए स्टडी टेन कोड लगाने से आपको 24 मंथ का जो सब्सक्रिप्शन है 325 पर मंथ और 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन 542 पर मंथ मिल जाता है। आप ये कोड अप्लाई करिए और ज्वाइन कर सकते हैं। सभी टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप इनको देख सकते हैं अनअकैडमी के SSC कैटेगरी में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, स्वेतलिंग कप किसके साथ जुड़ा हुआ है? अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। दोस्तों स्वेतलिंग कप जो है ये जुड़ा हुआ है दोस्तों आ, बिल्कुल टेबल टेनिस मैन, सॉरी ये गलत लिखा है, हिंदी में गलत लिखा है दोस्तों, इंग्लिश में सही लिखा है, टेबल टेनिस मैन से जुड़ा हुआ है। तो ये आप लोगों को याद रखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए जी दूसरा क्वेश्चन आता है, बैलून और एयरशिप में आमतौर पर किस गैस का उपयोग किया जाता है? तो बैलून और एयरशिप में दोस्तों आमतौर पर जो गैस का यूज किया जाता है वो कौन सी गैस होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हीलियम, यानी कि B is the right answer, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, ड्रिबलिंग शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किस खेल में किया जाता है? तो ड्रिबलिंग शब्द का जो प्रयोग है दोस्तों वो किस खेल में किया जाता है?
बहुत बढ़िया, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल में किया जाता है दोस्तों, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में भारत का सबसे ऊंचा पर्वत है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा, भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में भारत का सबसे ऊंचा पर्वत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा खंगचेनजोंगा राष्ट्रीय उद्यान में, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और यह है दोस्तों सिक्किम में स्थित है, ये जरूर याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, अर्जुन पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अर्जुन पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1961 में, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पूर्व राष्ट्रपति के सम्मान में दिया जाता है। तो जल्दी से आंसर बताइएगा। बिल्कुल दोस्तों, देखिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार एक वार्षिक पुरस्कार है जो कि फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के सम्मान में ईमानदारी लोगों के लिए दिया जाता है दोस्तों। ठीक है ना, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, बंकर किस खेल से संबंधित है? तो बंकर दोस्तों संबंधित है गोल्फ से, तो राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है बी I R D किसके लिए है? तो ये दोस्तों इसकी फुल फॉर्म क्या है? Bankers institute of rural development. ठीक है भाई, तो राइट आंसर इज बी, ये भी आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों एस पी फाइव हंड्रेड क्या है? तो एस पी फाइव हंड्रेड है दोस्तों यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज, यानी कि स्टॉक एक्सचेंज ऑफ यूएसए। ठीक है, नेक्स्ट है हाफ नेल्सन का इस्तेमाल आमतौर पर किस खेल के लिए किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रेसलिंग के लिए, यानी कि कुश्ती के लिए किया जाता है। क्वेश्चन है खालिस्तान द्वारा प्रकाशित वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट आपको बताना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा uninhabited is the right answer, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। सी I S का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? सी I S का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मॉस्को रशिया में, तो राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है।
किस स्टॉक एक्सचेंज का उपनाम बिग बोर्ड है? तो बिग बोर्ड दोस्तों जो किस स्टॉक एक्सचेंज का नाम है ये आपसे पूछा जा गया है, तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज का। ठीक है, तो right answer is option A, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द टेबल टेनिस खे, के खेल से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा penhold grip is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है ब्रुंडी की मुद्रा क्या है? तो ब्रुंडी की मुद्रा क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ब्रुंडी फ्रेक, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, और यहाँ की राजधानी है गिटेगा। ठीक है जी, चलिए, दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को क्या कहा जाता है? तो इसको दोस्तों दोआब कहा जाता है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। एशियाई खेलों को किस शहर में सबसे अधिक बार आयोजित किया गया? तो सबसे अधिक बार एशियाई खेलों को जो आयोजित किया गया वो बैंकॉक में किया गया है, तो यह भी आप लोगों को याद रखना है। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो अगर सेल्सियस में बात की जाए दोस्तों तो 37 डिग्री सेल्सियस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और अगर फ़ारेनहाइट में बात की जाए तो 98.6 फ़ारेनहाइट हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री बंदरगाह नहीं है? तो कैरो दोस्तों एक समुद्री बंदरगाह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्क स्पेनिस पिक किस खेल कार्यक्रम से संबंधित है? तो ये संबंधित है शूटिंग से, यानी कि राइट आंसर इज बी. ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। और दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे दो स्पेशल क्लासेस हैं, इनको भी अटेंड करना शुरू करिए। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.